जै माता दिन, सभी मित्रों को, सभी भाईयों का, सभी भक्तिगणों का स्वागत है कल से यानी 7 अक्टूबर 2021 स्रादी नवरात्र, माताया जी की नवरूपों का आगमन सेल, पुत्री, पर्थम दिन से नवरात्र का सुरुगात, यानी सनातन धर्म, हिंदू, धर्म, संस्किती का नया साल प्रारंब हो जाएगा मित्रो एन नया साल है, नवरात्र से, न दिर्गा को पूछते हुए, हमारे सनातनी धर्म में माता को पूजन किया जाता है, माता का पूजन करते हुए, नहे साल का सुभा आरंब किया जाता है तो बोलिए मातारानी की जेल अब हम आपशब को कल जो है कि पमाम प्रकार की समय है आप वइसे तो नमरात्ति में कभी भी किसी भी समय पहले दिन आप घट अस्थापना कर सकते हैं आनि कलस अस्थापना कलस रख सकते हैं घर में लेकिन फिर भी मुहुर्थ के हिसाब से देखा जाए तो आप साड़े छे से लेकर साड़े दस बजे तक अच्छा समय है उसके बीच में कभी भी आप गट अस्थापना कर सकते हैं अपने घर में कलस अस्थापना में सरोपरी में मैं आप सब को बता दूँ कि मिट्टी के कलस का विवधान है कि मिट्टी का जो कलस है वो रखा जाना चाहिए इसके बाद उसके उपर एक दियला होता है ढखने के लिए उस दियले पे आपको चावल रखके उसके उपर आपको कलस रखना होता है आम के पत्ते भी कलस में डाले जाते हैं, साथ में कलस में डालने वाले चीज़ें, सुपारी, लवंग, हिलाइची, इसके बाद इत्र, साथ में थोड़ा सा चावल डाल देजिएगा, पुष्प डाल देजिएगा, और हल्दी डाल देजिएगा, सुपारी, खड़ी सुपारी, कुछ द्रभ, दछिणाय जो होती हैं, एक रुपए, दस रुपए, 11 रुपए, जो भी है, सिक्का, उसमें डाल देजिएगा, डाल के फिर आप पानी डाल देजिएगा, गंगा जल भी डाल ना भूले, गंगा जल भी डाल के, ए आपका कलस का बिद्धान हो गया।। कलस्थ के उपर स्वास्थिक बना लेजिए। कलसस्थ के जो कंट होता है वहाँ पेख़ज के आप रक्षा सुत्र होता है वह बांधिजीए। मंत्र गायत्री मंत्र या किसी मिट्टी थोड़ी से गिली कर लीजिएगा, उसमें जों डाल लीजिएगा, मिट्टी बढ़ियां से अस्थान पे रखके, उसमें स्वास्तिक बना के और फिर उसी को पर कलस रख दीजिएगा, अब इसके बाद आपको एक और बाद बता रहा हूं, कलस रखने बाद कलस के च 27 इसलिए कह रहा हूं, कि हमारे जिवतिस में 27 नच्छत्र हैं, 27 नच्छत्र जो हैं, 27 लवंग गाणेंगे, तो सभी नच्छत्रे, नच्छत्र से आपका गरह का संबंद होता है, रासी का संबंद होता है, तो 27 नच्छत्र जानके, उसमें 27 लवंग गाणे, इस से बहुत बड़ा मनो कामना पूर्ण हो जाती है इस विदी से अधाला जाता है है घर में मिट्टी का जो कलस होता है अगर आप डाल सकते हैं तो डाल दिजिए अगर यह यह डाल heavier तो यह कना साथ करके उसमें आप कल दीजिए इसके बाद कलस देव का आवाहन करीएगा वरुन देव का आवहन करिएगा सभी देवी देवताओं का आवन कलस्मि करते हुए पूजन करते हुए गवरी गणेश का पूजन करते हुए मतारानी का आवहन करिए कि है मतारानी आईए आप अस्थान गरहन करें हमारे घर में आपका हम अपने हिसाब से जैसे हैं जिस काबिल हैं तन मन धन के साथ आपका हम सेवा करेंगे आपका पूजन अर्चन करेंगे और आने वाले ईस नए साल की जो सुरुगात है हमारे घर, परिवार बाल बच्चे हमारे काम काज में तरकी करें बस except जोड़ते हुए माता रानी का बोड़ान करते हुए दिखाते हुए और संकलp लेते हुए माता रानी पाट कर्टे है संकल requ종 nenो दिन हो बृत रहना चाएं संकलप करिए एक दिन कराना चाहते हैं चाहिआ इस शंकलप जरूरी करना अगर संकलप आप खुद कर सकते हैं तो करिए नहीं ब्राम्हर से बुलावा के कराईए अगर आप खुद करते हैं तो संकल्प आप हिंदी में जिस भासा में रहते हैं जैसे रहते हैं अपना नाम गोत्र गाओं का नाम अस्थान जो भी है वो लेते हुए जो सांदीन है किस कारे के लिए कर रहे हैं किसकी पूजन करना चाहते हैं उनका नाम लेते हुए विश्णु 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 बोलते हुए जल को जमीन पे अर्पित करते हुए हाथ जोड़ लेजिए इसके बाद आप धूब दीप आर्ति पूजन करते रहिए नव दिन तक मातारानी करेंगी बोली जाए माता दें